Hello everyone, class 10th mathematics का चैप्टर नंबर 2 बहुपद प्रश्नावली 2.3 हल कर रहे हैं। तो प्रश्न नंबर 2 पढ़ते हैं। पहले बहुपद से दूसरे बहुपद को भाग करके जांच कीजिए कि क्या प्रथम बहुपद द्वितीय बहुपद का एक गुणनखंड है। प्रश्न नंबर 2 का first part, T square minus three, एक बहुपद ये दिया गया और दूसरा ये वाला। तो हमें क्या करना है, पहले बहुपद से दूसरे बहुपद को भाग देना है और जांच करनी है कि क्या प्रथम बहुपद द्वितीय बहुपद का ही एक गुणनखंड है। ये क्या है, जी एक्स और ये पी एक्स है। जी एक्स और इसको क्या कहेंगे, पी एक्स। तो हम इसको भाग देंगे, minus two T square minus T minus के बारह। ये हमें पी एक्स दिया गया है, इसे हम जो द्वितीय बहुपद है प्रथम बहुपद से भाग देंगे, टी स्क्वायर माइनस थ्री। तो जैसा ये हम पहले प्रश्न में कर चुके हैं, जो ये है टू टी फोर, इसको हम यहाँ पर लिख लेंगे। इसका जो ये बहुपद दिया हुआ है इसके हम पहले पद को यहाँ लिखेंगे और इसको हम जो हम जिससे हम भाग दे रहे हैं उससे उसके पहले पद से हम इसको भाग देंगे। तो दो घात से दो घात कट जाएंगी, यहाँ पर क्या बचेगा, यहाँ पर बचेगा टू टी फोर। जो यहाँ पर बचा उसे ही हम भागफल में लिख लेंगे, टू टी स्क्वायर, स्क्वायर बचा। इसकी गुणा इसमें करेंगे, तो जब इसकी गुणा इसमें करेंगे तो दो टी की पावर चार आ जाएगी, प्लस माइनस माइनस थ्री, तीन दूनी छः टी स्क्वायर। तो टी स्क्वायर यहाँ पर है तो यहाँ पर लिख लेंगे माइनस छः टी स्क्वायर। घटाएंगे, घटाने में क्या होगा, चिन्ह बदल जाएंगे, तो माइनस और प्लस ये कट जाएगा। यहाँ से क्या बचा, प्लस का थ्री टी क्यूब प्लस का छः माइनस का गया दो, तो प्लस का चार टी स्क्वायर माइनस नौ टी माइनस बारह। फिर इसको इससे भाग देंगे, सेम वही प्रोसेस, थ्री बटा टी स्क्वायर, दो घात से दो घात कट जाएंगी तो क्या बचा, थ्री टी बच गया यहाँ पर। जो बचा उसे हम यहाँ पर लिख लेंगे, यहाँ पर प्लस है तो प्लस का निशान और थ्री टी बचा तो थ्री टी। इसकी गुणा इसमें करेंगे तो three t cube, three t की पावर तीन प्लस माइनस माइनस तीन तिया नौ टी, तो यहाँ पर लिख देंगे माइनस नाइन टी, घटाएंगे माइनस और प्लस ये कट जाएगा, तो यहाँ पर क्या बचा चार टी स्क्वायर, ये भी कट जाएगा, ये प्लस का है ये माइनस का तो ये भी कट गया, तो यहाँ से बचा माइनस बारह। अब ये उतार लेंगे यहाँ पर चार टी स्क्वायर बटा टी स्क्वायर, टी स्क्वायर से टी स्क्वायर कटा क्या बच गया यहाँ पर चार बच गया, तो चार को यहाँ पर लिख लेंगे प्लस चार, चार की गुणा हम करेंगे तो चार T square plus minus minus चार तिया बारह, घटाएंगे माइनस प्लस, ये कट गया ये भी कट गया, तो नीचे क्या बचा जीरो शेषफल बचा। तो जब जीरो शेषफल बच जाएगा तो इसका मतलब क्या है कि जो प्रथम बहुपद दिया गया है, प्रथम बहुपद ये द्वितीय बहुपद का ही एक गुणनखंड है। तो यहाँ पर लिख देंगे अतः, सिर्फ हमें इसमें एक लाइन ऐड करनी है, अतः जब शेषफल शून्य हो तब प्रथम बहुपद द्वितीय बहुपद का एक गुणनखंड होगा। तब प्रथम बहुपद द्वितीय बहुपद का एक गुणनखंड होगा। इसमें शेषफल जीरो बच रहा है तो इसका मतलब है जो प्रथम बहुपद है वह द्वितीय बहुपद का एक गुणनखंड है। अगर यहाँ पर शेषफल जीरो ना बचता तो प्रथम बहुपद दिया गया जो प्रथम बहुपद है वह द्वितीय बहुपद का गुणनखंड नहीं होता। प्रश्न नंबर दो का सेकंड पार्ट, हमें क्या करना है, x square plus three x plus one, ये जो प्रथम पद दिया गया है इससे द्वितीय पद को भाग करना है। तो यहाँ पर उतार लेंगे द्वितीय पद three x four plus five x cube minus seven x square plus two x plus two, भाग करना है x square plus three x plus one से। तो इसी इसी तरह करेंगे कि जो इसका प्रथम पद है थ्री एक्स फोर, इसको हम भाग देंगे एक्स स्क्वायर से, दो घात कट जाएंगे तो क्या बचेगा यहाँ पर थ्री एक्स स्क्वायर जो बचा इसको हम यहाँ पर लिख लेंगे थ्री एक्स स्क्वायर। अब इससे हम भागफल से इसमें गुना करेंगे, तो थ्री एक्स स्क्वायर की गुना एक्स स्क्वायर में करेंगे तो गुना में घातें जुड़ जाती है तो क्या आ जाएगा, तीन एक्स की पावर चार आ जाएगा, प्लस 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 तीन तिया नौ एक्स की पावर तीन प्लस नौ एक्स की पावर तीन, तीन कम तीन एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स स्क्वायर। घटाने पर घटाएंगे माइनस माइनस माइनस, ये कट जाएगा, माइनस का नौ एक्स क्यूब प्लस का पाँच, तो यहाँ पर बच जाएगा माइनस का चार एक्स क्यूब। माइनस माइनस के जुड़ जाएंगे तो दस एक्स स्क्वायर माइनस का माइनस दस एक्स स्क्वायर, ये भी उतार लेंगे यहाँ पर दो एक्स प्लस दो। फिर इसी तरह करेंगे जो माइनस चार एक्स क्यूब है इसको हम भाग देंगे एक्स स्क्वायर से, दो घात हट जाएंगी तो माइनस चार एक्स बच जाएगा, जो ये बचा इसको यहाँ पर लिख लेंगे माइनस भागफल के रूप में माइनस चार एक्स, माइनस चार एक्स की गुणा हम किस में करेंगे, चार एक्स स्क्वायर में, तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस चार एक्स की पावर तीन। और इसी तरह जो चार की गुणा हम करेंगे चार तिया बारह एक्स माइनस बारह एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स की गुणा एक में करेंगे तो माइनस चार एक्स हो जाएगा, माइनस चार एक्स घटाने पर प्लस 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 निशान चिन्ह चेंज हो जाएंगे तो चार एक्स क्यूब से चार एक्स क्यूब गया, माइनस का दस एक्स स्क्वायर प्लस का बारह, तो यहाँ पर बचा दो एक्स स्क्वायर, चार और दो प्लस के छः एक्स और प्लस का दो, तो दो एक्स स्क्वायर को हम भाग देंगे एक्स स्क्वायर से, ये कट जाएगा तो यहाँ पर बचेगा प्लस दो, जो ये प्लस दो बचा इसको यहाँ पर लिख लिया, तो दो की गुणा इसमें करेंगे दो एक्स स्क्वायर, दो तिया छः प्लस का छः एक्स और दो एकम दो प्लस का दो, घटाने पर माइनस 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 ये भी कट गया ये भी, और दो से दो कट गया तो यहाँ पर क्या शेषफल बचा, जीरो बचा। तो जब शेषफल जीरो बचा इसका मतलब क्या है, जो प्रथम बहुपद है वह द्वितीय बहुपद का ही एक गुणनखंड है। अतः ये रफ वर्क था। अतः जब शेषफल शून्य हो तब प्रथम बहुपद द्वितीय बहुपद का एक गुणनखंड होगा।
ये इसका आंसर आ गया। प्रश्न नंबर दो का थर्ड पार्ट ये हमने यहाँ पर लिख लिया है। जो इसका प्रथम पद है एक्स की घात तीन minus three x plus one, इससे हम इसके द्वितीय पद को भाग देंगे। भाग देने के लिए यहाँ पर लिखेंगे एक्स की पावर पाँच माइनस चार x cube plus x square plus तीन एक्स प्लस एक। भाग देंगे एक्स की पावर तीन माइनस तीन एक्स प्लस वन से भाग देंगे। तो इसी तरह से क्या करना है हमें, जो x की पावर पाँच है इसको भाग देना है x की पावर तीन से। दो क्या होगा, भाग करने पर जो घात है वह घट जाती है, तो कितनी बची, x की पावर दो बची। तो इसको क्या करेंगे, इसको यहाँ पर लिख लेंगे एक्स स्क्वायर, इसकी गुणा इसमें करेंगे तो x की पावर पाँच गुना में घात जुड़ जाती है, माइनस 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 तीन एक्स क्यूब और प्लस एक्स स्क्वायर, घटाने पर माइनस प्लस माइनस ये कट गया और एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया तो माइनस का चार एक्स क्यूब प्लस का तीन एक्स क्यूब, तो कितना बचा यहाँ पर माइनस का एक्स क्यूब, एक्स की घात तीन, एक एक्स की घात तीन बच गई, यहाँ से उतार लिया प्लस तीन एक्स प्लस एक, फिर इसको इसमें भाग देंगे तो एक्स की घात तीन माइनस एक्स की घात तीन बटा एक्स की घात तीन, इससे कट गया तो क्या बचा ऊपर माइनस का एक, जो माइनस का एक बचा इसको हम यहाँ पर लिख लेंगे माइनस एक, इसकी गुणा करेंगे तो माइनस एक की गुणा करेंगे तो माइनस एक्स की घात तीन माइनस तीन x plus minus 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 एक, घटाए घटाने पर ये प्लस का हो जाएगा, ये प्लस का और ये प्लस का, इससे ये कट गया, प्लस का तीन एक्स प्लस का तीन एक्स कितने बच गए, माइनस माइनस प्लस, ये पहले प्लस का था अब ये माइनस का हो जाएगा तो ये इससे कट जाएगा, एक और एक दो, तो प्लस के दो बच गए रिमाइंडर यानी कि शेषफल। इसमें क्या बचा शेषफल दो, जीरो नहीं आया, तो इसका मतलब क्या है, जो प्रथम बहुपद है वह द्वितीय बहुपद का एक गुणनखंड नहीं होगा। अतः लाइन यहाँ पर लिख देंगे, अतः शेषफल दो है। जब शेषफल दो है तो प्रथम बहुपद द्वितीय बहुपद का एक गुणनखंड नहीं होगा। ये इसका आंसर आ गया। प्रश्न नंबर दो के तीनों पार्ट हमने हल कर लिए हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।